है लो फ्रेंद्स अपने अक्सर देखा होगा कि हमारी विशुरय बहुत सारे पौदे हैं और बहुत सारे हर्ब्स भी हैं कई पौदों को हम हर्ब्स की तरह भी उसकरते हैं इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी ही हर्ब के बारे में जो देखने में बिलकुल फूल की तरह ही दिखाई देती है दोस्तो आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ जिनेरियम के बारे में जिनेरियम एक विचितल नाम है लेकिन इसकी घुजबू काफी ज्यादा स्ट्रॉंग है ये एक हर्ब होती है जिसे आप खाने के अंदर भी प्रियोग कर सकते हैं और अपने मसाले के तौर पर भी प्रियोग कर सकते हैं दोस्तो जिनेरियम के बहुत सारे फायदे होते हैं अगर आपकी प्रोतिरोधक शम्ता अच्छी नहीं है आप बार बार बिमार पड़ जाते हैं, तो आप जैनीरियम का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको हमेशा जवाब बने रहना है तो जैनीरियम को पीस कर उसे दूद के साथ मिला कर पेस बना कर चेहरे पर लगाने से जुर्यां आपके चहरे पर सालों साल तक दस्तक नहीं देती है और 30 या 40 की उम्र को पार करने के बाद भी आप महस 22 या 25 साल की दिखाई देती है तो दोस्तों अगर आपको हमेशा जमा दिखना है तो आप जेनीरियम का इस्तमाल कर सकती है इसी के साथ साथ किसी भी प्रकार के संक्रमन को दूर करना हो या फिर अपने शरील को मजबूत बनाना हो आप जेनीरियम का इस्तमाल कर सकते हैं जेनीरियम का पौधा वैसे तो काफी ठंडे एलाकों में पाया जाता है लेकिन अगर आप कोशिश करें तो ये काफी अच्छे सूपर मार्च किट्स के अंदर जहां पर हर्ब्स अवेलेबल होती है वहाँ पर आपको अच्छे तरीके से मिल सकता है इसलिए आपको थोड़ा साइसे ढूड़ना दोग पड़ेगा सो दोस्तों जेनीरियम को ढूड़े और इसे इस्तमाल करना शुरू करिए मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटीड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सब्सक्राइब कीजिए